Welcome to Suryaa Tutorials. तो कैसे हो आप लोग? आज हम लोग जो है class 10th के साइंस के चैप्टर नंबर फर्स्ट, जो कि हमारा केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन है, उसके हर एक कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छे तरीके से समझेंगे। तो वीडियो जो है आपके बोर्ड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। यहाँ पर मैं आप लोगों को जो है हर एक कॉन्सेप्ट को बिल्कुल बेसिक लेवल से समझाऊंगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए हमारे चैप्टर का नेम क्या है बेटा, केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन। तो सबसे पहले अगर हम लोगों को ये पता चल जाए कि आखिर केमिकल्स क्या हैं, तो हमारे लिए हर एक कॉन्सेप्ट को समझना और आसान हो जाएगा। तो हमने क्या कहा कि केमिकल्स जो हैं ऐसे रिएक्टिव सब्सटेंसेस हैं। आप क्या बोल सकते हो कि केमिकल्स जो हैं ऐसे रिएक्टिव सब्सटेंस हैं जो मैटर से मिलकर के बने हैं। अब आपके माइंड में यहां से क्वेश्चन क्या आ रहा होगा कि सर मैटर क्या होता है? तो मैटर आप सभी लोगों को पता है, कोई भी ऐसी चीज जिसका खुद का कोई मास हो या फिर वो स्पेस को ऑक्यूपाई कर रहा हो, उसके पास कोई वॉल्यूम हो, उन सभी चीजों को अपने लोग क्या कंसिडर करते हैं, मैटर बोल देते हैं। तो हमने क्या कहा कि केमिकल्स भी हमारे क्या रहे होंगे, रिएक्टिव सब्सटेंस रहे होंगे और ये हमारे मैटर से मिलकर के बने होंगे। अब आप लोगों ने अच्छी तरीके से पढ़ रखा है कि जनरली मैटर जो है थ्री फिजिकल स्टेट्स में एग्जिस्ट करता है। First solid, second one is liquid and the third one is gas. तो हमने क्या कहा कि जितने भी केमिकल्स आप लोग class 10th में पढ़ने वाले हो, वो सारे केमिकल्स क्या होंगे आपके, ये सारे केमिकल्स या तो आपके सॉलिड फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहे होंगे, या फिर ये आपके लिक्विड फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहे होंगे, या फिर ये आपके गैसियस फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहे होंगे। तो आपको यहां से ये समझ में आ गया कि केमिकल्स क्या हैं। केमिकल्स हमारे रिएक्टिव सब्सटेंस हैं जो आपके मैटर से मिलकर के बने हैं, और हमें पता है कि मैटर जो है नेचर में थ्री फिजिकल स्टेट्स में एग्जिस्ट करता है। तो इस पूरे चैप्टर में या पूरे class 10th की chemistry में जब भी हम लोग केमिकल्स के बारे में बात करेंगे तो केमिकल्स या तो हमारे सॉलिड रहे होंगे, या फिर हमारे लिक्विड रहे होंगे, और या फिर ये हमारे गैसियस फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहे होंगे। अब हम लोग जो है अपने नेक्स्ट टॉपिक को डिस्कस करते हैं, दैट इज चेंज या टाइप्स ऑफ चेंज। तो चेंज का मतलब क्या होता है? चेंज का मतलब होता है परिवर्तन, होता है कि नहीं होता है? तो आपके class 10th में अपने लोगों को सिर्फ और सिर्फ दो टाइप के चेंजेस के बारे में बात करनी है। First one is physical change and the second one is chemical change. तो एक एक करके हम लोग क्या करेंगे, फिजिकल चेंज को समझेंगे और फिर हम लोग क्या करेंगे, केमिकल चेंज के बारे में बात करेंगे। और यहां से हर साल आपके एग्जाम में एक एमसीक्यू पूछा जाता है, तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है।
तो अब हम लोग जो है फिजिकल चेंज को डिस्कस करते हैं। तो ऐसे सभी चेंजेस जिसमें हमारे सब्सटेंस के शेप एंड साइज में चेंजमेंट आ रहा है, वो सारे के सारे चेंजेस क्या कहलाते हैं आपके? फिजिकल चेंज कहलाते हैं। अब फिजिकल चेंज में क्या होता है? फिजिकल चेंज में कोई भी सब्सटेंस का जो इंटरनल कंपोजिशन होता है उसमें कोई भी चेंजमेंट नहीं आता है, सिर्फ और सिर्फ उसके एक्सटर्नल बिहेवियर में चेंज आता है। क्योंकि फिजिकल का मीन्स क्या होता है? जो सामने से दिखाई दे। तो यहाँ पे देखिए composition always remains the same. तो जब भी कोई फिजिकल चेंज होगा तो जो हमारा सब्सटेंस है उसका जो कंपोजिशन होगा वो उसमें कोई भी चेंजमेंट नहीं आएगा। फिर हम लोग अगर फिजिकल चेंज की बात करें तो जनरली जितने भी फिजिकल चेंजेस होते हैं बेटा, ये आपके रिवर्सिबल नेचर के होते हैं। For example melting of wax या मेल्टिंग ऑफ आइस। देखिए हमने आइस को मेल्ट किया तो वापस से हम लोग आइस को क्या कर सकते हैं? कूल करके वापस से आइस क्यूब में कन्वर्ट कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं? तो क्या ये प्रोसेस रिवर्सिबल है कि नहीं है? तो that's why melting of ice is a melting of ice is a physical change. ये क्या हो जाएगा हमारा? फिजिकल चेंज। इसी तरीके से अगर हम लोग मिक्सिंग ऑफ फ्रूट्स के बारे में बात करें तो मिक्सिंग ऑफ फ्रूट्स क्या है? हमने बहुत सारे फ्रूट्स को मिक्स कर दिया, तो क्या आप अपने लोग इसको चेंज कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं? तो आपने कहा सर बिल्कुल चेंज कर सकते हैं। तो हमने क्या कहा, ऐसे सभी सब्सटेंसेस जो क्या कर रहे हैं, जिनमें जो चेंज हो रहा है अगर वो रिवर्सिबल नेचर का है तो that's why they are considered as physical changes. तो हम लोग उनको क्या कंसिडर कर रहे हैं? फिजिकल चेंज कंसिडर कर रहे हैं। और फिजिकल चेंज में कोई भी नए सब्सटेंस की फॉर्मेशन नहीं होती है, इस चीज को आपको याद रखना है। तो क्लियर हुआ कि नहीं क्लियर हुआ कि फिजिकल चेंजेस क्या होते हैं? For example shredding of paper. Shredding means क्या होता है? टुकड़े करना। तो हमने क्या किया, एक पेज को चार पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, उसको चार पार्ट्स में फाड़ दिया। तो वापस से हम लोग क्या कर सकते हैं, उसको टेप लगा करके वापस से उसी शेप में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये क्या है, ये एक रिवर्सिबल प्रोसेस है। इसी वजह से क्या हो रहा है, ये आपका फिजिकल चेंज कंसिडर किया जा रहा है। अब हम लोग जो है केमिकल चेंज के बारे में बात करते हैं। तो केमिकल चेंज क्या है? तो ऐसे सभी चेंजेस जिसमें क्या हो रहा है कि हमारा एक नए सब्सटेंस की फॉर्मेशन हो रही है, वो चेंजेस क्या कहलाते हैं? वो चेंजेस आपके केमिकल चेंज कंसिडर किए जाते हैं। जनरली जब भी कोई केमिकल चेंज होता है तो उसमें क्या होता है, कलर चेंज हो जाता है, कंपोजिशन क्या होता है, जो हमारा मैटर है उसका कंपोजिशन बदल जाता है। मींस जिन चीजों से मिलकर के जो सब्सटेंस बन रहा है उसका कंपोजिशन क्या होगा, बिल्कुल चेंज हो जाएगा। For example formation of formation of curd. अगर हम लोग कर्ड की फॉर्मेशन करें तो आपको अच्छी तरीके से पता है कर्ड हमारा मिल्क से बनता है।
अगर हम लोग मिल्क में क्या करें, लेमन डाल दें तो कर्ड की फॉर्मेशन होगी, लेकिन जो कर्ड के पार्टिकल्स हैं वो बिल्कुल डिफरेंट हैं एज कंपेयर टू मिल्क, क्योंकि कर्ड हमारा क्या होता है, सॉलिड फॉर्म में होता है, सेमी सॉलिड फॉर्म में होता है, लेकिन मिल्क क्या है, वो आपका प्योर लिक्विड फॉर्म में है। तो देखिए आपकी कंपोजिशन में भी चेंज आ रहा है कि नहीं आ रहा? आपने कहा सर बिल्कुल कंपोजिशन क्या हो रहा है, चेंज हो जा रहा है। फिर हमने क्या कहा कि जब भी केमिकल चेंज अकर होगा बेटा, तो केमिकल चेंज में क्या होगा, आपका नए सब्सटेंस की फॉर्मेशन होगी ही होगी। तो जनरली जितने भी केमिकल चेंजेस होते हैं वहां पर क्या होता है, न्यू सब्सटेंस की फॉर्मेशन होती है। और जो ये न्यू सब्सटेंस यहां पर बन रहा होता है that is irreversible in nature. ये आपका रिवर्स नहीं हो सकता है। अगर एक बार मिल्क से कर्ड बन गया या पनीर की फॉर्मेशन हो गई तो वापस से पनीर से मिल्क नहीं बनाया जा सकता है। तो जितने भी केमिकल चेंजेस होंगे ये सारे के सारे आपके कैसे रहे होंगे, ये आपके इरिवर्सिबल चेंज होंगे। For example burning of wax. तो देखिए जब भी हम लोग वैक्स को बर्न करते हैं तो वैक्स इज ए हाइड्रोकार्बन, तो वहां पे CO2 gas produce होती है, ठीक है। तो क्या हो रहा है, नया सब्सटेंस बन रहा है कि नहीं बन रहा, तो हमने क्या कहा, ये केमिकल चेंज है। फिर fermentation of fruit, fermentation of fruit का मतलब क्या होता है बेटा, फ्रूट्स का पकना। फर्मेंट, फर्मेंट मीन्स क्या होता है, पकना। तो अगर हमारे फ्रूट्स एक बार अगर पक जाएंगे तो फिर क्या कहते हैं, वापस से वो कच्चे थोड़ी ना होंगे। तो that's why fermentation of fruit is also a chemical change. इस वजह से ये क्या है, ये भी हमारा एक केमिकल चेंज कंसिडर किया जा रहा है। तो देखिए अब हम लोग जो है नेक्स्ट टॉपिक की तरफ मूव करते हैं, दैट इज केमिकल रिएक्शन. तो हमको केमिकल्स के बारे में पता चल गया कि केमिकल्स क्या होते हैं, फिजिकल चेंज और केमिकल चेंज के बारे में पता चल गया। अब हम लोग बात करते हैं कि आखिर केमिकल रिएक्शन क्या होता है। तो केमिकल रिएक्शन को समझने से पहले अगर हमें पता चल जाए कि रिएक्शन का मतलब क्या है तो बाकी सारी चीजें आसान हो जाएंगी। तो आपने क्या कहा कि सर रिएक्शन का मतलब होता है रिएक्ट करना। मींस अगर हम लोग जो है दो केमिकल सब्सटेंस को पास पास रख दें तो ये क्या करेंगे, आपस में रिएक्ट करेंगे। रिएक्ट करने का मतलब क्या है, ये आपस में कंबाइन करेंगे। अब जब आपस में कंबाइन करेंगे तो एक ऐसी कंडीशन हो सकती है कि यहां पर कंबाइन होने के बाद ये एक नए सब्सटेंस की फॉर्मेशन कर दें, और ऐसा भी हो सकता है कि हमने दो सब्सटेंस को पास पास रखा और उनमें कोई भी कॉम्बिनेशन नहीं हो रही है और कोई भी न्यू सब्सटेंस नहीं बन रहा है। तो देखिए एक ऐसी प्रोसेस, अब केमिकल रिएक्शन क्या है, एक ऐसी प्रोसेस जिसमें हमने क्या किया, दो या दो से ज्यादा केमिकल सब्सटेंस को पास पास रखा और ये क्या कर गए, आपस में कंबाइन कर गए, और कंबाइन करने के बाद अगर यहां पर एक न्यू सब्सटेंस की फॉर्मेशन होती है तो इस एंटायर प्रोसेस को अपने लोग क्या बोलते हैं, इस एंटायर प्रोसेस को हम लोग केमिकल रिएक्शन बोलते हैं।
एक बार फिर से मैं आप लोगों को क्लियर कर दे रहा हूं, एक ऐसी प्रोसेस जिसमें क्या हो रहा है, हमने दो या दो से ज्यादा सब्सटेंस को, केमिकल सब्सटेंस को पास पास रखा और आपस में वो क्या कर गए, कंबाइन कर गए। और कंबाइन करने के बाद अगर यहां पर एक न्यू सब्सटेंस की फॉर्मेशन हो जाती है तो इस पूरी प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, केमिकल रिएक्शन बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हाइड्रोजन अगर क्लोरीन के साथ रिएक्ट किया तो इसने क्या बना दिया, हाइड्रोजन क्लोराइड बना दिया। तो देखिए हाइड्रोजन और क्लोरीन दोनों अलग-अलग सब्सटेंस थे, लेकिन जब ये कंबाइन किया तो इसने एक नए सब्सटेंस की फॉर्मेशन करी। तो इस पूरी प्रोसेस को हमने क्या बोला, इस पूरी प्रोसेस को हमने बोला केमिकल रिएक्शन। अब यहां पर बेटा क्या है, एक चीज आप लोग और नोटिस करिए कि वो सब्सटेंस, ऐसे सब्सटेंस जिनकी वजह से केमिकल रिएक्शन अकर होती है या जो केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं, वो सारे सब्सटेंस क्या कहलाते हैं हमारे, वो सब्सटेंस हमारे रिएक्टेंट कहलाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर हाइड्रोजन और क्लोरीन ये आपस में कंबाइन नहीं करे होते, अगर ये आपस में रिएक्ट नहीं करते तो क्या हाइड्रोजन क्लोराइड बनता? नहीं बनता। तो रिएक्शन किसकी वजह से हो रही है, हाइड्रोजन और क्लोरीन की वजह से हो रही है। तो ऐसे सब्सटेंस जिनकी वजह से केमिकल रिएक्शन अकर हो रही है वो सारे क्या कहलाएंगे, रिएक्टेंट्स कहलाएंगे। अब यहां पर जो नया सब्सटेंस बन रहा है दैट इज हाइड्रोजन क्लोराइड, ये न्यू सब्सटेंस जो फॉर्म हो रहा है इस सब्सटेंस को अपने लोग क्या बोलेंगे, प्रोडक्ट बोलेंगे। तो आप लोगों को रिएक्टेंट और प्रोडक्ट समझ में आ गया। तो अब हम लोग नेक्स्ट रिएक्शन को देखते हैं, दैट इज अमोनिया। तो देखो अमोनिया क्या है, अमोनिया को हम लोगों ने हीट किया तो क्या बना, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन बना। तो अमोनिया क्या कर रहा है, अमोनिया की वजह से रिएक्शन हो रही है तो ये क्या हो गया, रिएक्टेंट हो गया। और यहां पर जो नया सब्सटेंस बना है दैट इज कॉल्ड प्रोडक्ट। तो यहाँ पे नाइट्रोजन और हाइड्रोजन की फॉर्मेशन हो रही है, तो ये दोनों सब्सटेंस आपके क्या हो गए, इनको प्रोडक्ट बोल दिया गया। अब यहां पर देखिए हम लोगों ने रिएक्शन को कराने के लिए क्या किया, एक एक्सटर्नल एजेंट को ऐड किया। हम लोगों ने यहाँ पे क्या दिया, एक्स्ट्रा टेम्परेचर प्रोवाइड किया कि नहीं किया। तो ऐसे सब्सटेंस को अपने लोग क्या बोल देंगे, कैटलिस्ट बोल देंगे। ठीक है, तो आगे चल के अभी अपने लोग कैटलिस्ट के बारे में डिस्कशन करेंगे। अब अपने लोग जो है नेक्स्ट टॉपिक को डिस्कस करते हैं, that is characteristics of a chemical reaction. Now characteristics of a chemical reaction का मतलब क्या है कि मान लीजिए हमने दो केमिकल सब्सटेंस को पास पास ला करके रख दिया। लेट अस सपोज ए और बी क्या थे हमारे, दो केमिकल सब्सटेंस थे। अब यहां पे एक न्यू सब्सटेंस की भी फॉर्मेशन हो गई, दैट इज सी, और ये पूरी की पूरी रिएक्शन अपने लोगों ने क्या करी, एक बीकर के अंदर परफॉर्म करी।
अब हम लोग कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि यहाँ पर जो रिएक्शन हुई है, हाउ कैन वी आइडेंटिफाई कि Chemical Reaction हुई है कि नहीं हुई है। तो देयर आर वेरियस मेथड्स या there are various ways by which we can identify whether a reaction is occurring और नॉट। तो ये सब अपने लोग किसके अंदर डिस्कस करने वाले हैं, characteristics of a Chemical Reaction. तो यहाँ पर जनरली हम लोग ये समझेंगे कि कैसे हम लोग आइडेंटिफाई करें कि रिएक्शन अकर हो रही है कि नहीं हो रही है। तो first method is change in state of matter. तो अगर हमारे मैटर की स्टेट में चेंजमेंट आ जाए तो हम लोग क्या कहेंगे कि Chemical Reaction अकर हुई है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए हमने जो रिएक्टेंट लिया that is solid in state, ये कैसा था, सॉलिड स्टेट में एग्जिस्ट कर रहा था। अब यहां पर जो प्रोडक्ट की फॉर्मेशन हो रही है, ये प्रोडक्ट जो है हमारा लिक्विड में बन रहा है, तो हम लोग क्या कह देंगे कि Chemical Reaction अकर हो रही होगी। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग एक बीकर में हाइड्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस को कंबाइन करें तो बेटा ये जो जी है, ये जी क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ये गैस को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो हाइड्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस आपस में जब कंबाइन करे तो कंबाइन करने के बाद इसने वाटर फॉर्म किया, और ये वाटर कैसा है, लिक्विड स्टेट में एग्जिस्ट कर रहा है। ये जो एल है, यहाँ पे एल क्या आइडेंटिफाई कर रहा है कि ये लिक्विड स्टेट में एग्जिस्ट कर रहा है। इट मींस यहां पर आप देखो हमारे पास जो रिएक्टेंट था ये कैसा था, गैसियस फॉर्म में था, लेकिन जो प्रोडक्ट हमारे पास बन रहा है that is in liquid state, ये कैसा है, लिक्विड स्टेट में है। तो हम लोग क्या कहेंगे कि मैटर की स्टेट में क्या आ गया, चेंजमेंट आ गया, तो इसका मतलब Chemical Reaction अकर हुई है। फिर हमने क्या कहा कि हाइड्रोजन अगर क्लोरीन गैस के साथ कंबाइन करे, अगर हाइड्रोजन गैस को क्लोरीन गैस के साथ कंबाइन करें तो यहाँ पे क्या बन रहा है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड बन रहा है। और ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड कैसा है, लिक्विड स्टेट में है। अगेन ये कैसा है, लिक्विड फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहा है। तो इट मींस यहाँ पे देखो हमारे पास रिएक्टेंट कैसा है, गैसियस फॉर्म में, लेकिन जो प्रोडक्ट है ये कैसा है, ये लिक्विड फॉर्म में है। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि Chemical Reaction अकर हो रही होगी। अब यहाँ पर हम लोग जो है कुछ टर्म्स को डिस्कस करेंगे जिनकी हेल्प से हम लोग अपने रिएक्शंस को और इंफॉर्मेटिव बनाएंगे। फॉर एग्जाम्पल जैसे हाइड्रोजन गैसियस फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहा है तो हमें यहाँ से ये भी पता चल जा रहा है कि जो हमारा केमिकल सब्सटेंस है ये किस स्टेट में एग्जिस्ट कर रहा है। तो जब भी अगर हमारे पास कोई सॉलिड केमिकल सब्सटेंस है उसको हम लोग एस से डिनोट करेंगे, अगर कोई लिक्विड केमिकल सब्सटेंस है तो उसको एल से डिनोट करेंगे, अगर कोई गैस है तो हम लोग जी से डिनोट करेंगे और अपवर्ड एरो से रिप्रेजेंट करेंगे, बिकॉज गैस क्या करती है, ये हवा में उड़ जाती है। अगर प्रेसिपिटेट है तो हम लोग क्या करेंगे, डाउनवर्ड एरो से रिप्रेजेंट करेंगे। अब आप कहोगे सर प्रेसिपिटेट होता क्या है, तो देखिए प्रेसिपिटेट क्या होता है, अगर कोई भी Chemical Reaction हो रही है और उस Chemical Reaction में कुछ रिमेनिंग पोर्शन बचा रह जा रहा है, मान लीजिए कोई सब्सटेंस जो है आपका कंबाइन नहीं कर पा रहा है, कुछ सब्सटेंस आपका यहाँ पे बीकर में सेटल डाउन हो जा रहा है, तो इसको अपने लोग क्या बोलते हैं, रिमेनिंग सब्सटेंस को प्रेसिपिटेट बोल देते हैं। और क्योंकि ये बीकर में आपका बचा रहता है तो इसलिए इसको डाउनवर्ड एरो से रिप्रेजेंट करते हैं।
फिर अगर एक्वस सोल्यूशन की बात करी जाए तो देखिए एक्वस सोल्यूशन का मतलब क्या होता है, कोई भी केमिकल सब्सटेंस को अगर हम लोग वाटर के साथ मिक्स कर दें और यहाँ पर जो वाटर है ये हमारा एज ए सॉल्वेंट की तरीके से काम करे, तो जो सोल्यूशन हमारे पास मिलती है that is known as aqueous solution, और इस एक्वस सोल्यूशन को हम लोग ए क्यू से डिनोट करते हैं। क्लियर हो गया। नाउ हीट को हम लोग किससे रिप्रेजेंट करते हैं, डेल्टा से रिप्रेजेंट करते हैं, और लाइट को हम लोग एच न्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। तो इन सभी नोटेशंस की हेल्प से हम लोग क्या करते हैं, अपने रिएक्शन को और इंफॉर्मेटिव बनाते हैं। तो पहला मेथड आप लोगों को समझ में आ गया कि अगर मैटर की स्टेट में चेंजमेंट आएगा तो हम लोग क्या बोलेंगे कि Chemical Reaction अकर हो रही होगी। अब नेक्स्ट पॉइंट है आपका चेंज इन कलर। अगर किसी भी Chemical Reaction में मान लीजिए हमने दो केमिकल रिएक्टेंट्स को आपस में रखा और ये कंबाइन कर गए, और कंबाइन करने के बाद एक नया सब्सटेंस बना, अगर यहाँ पे कलर में चेंजमेंट आ रहा है तो हम लोग देख करके ही बोल देंगे कि Chemical Reaction अकर हो रही है। तो देखिए कॉपर सल्फेट जो होता है ये ब्लू कलर का होता है, लेकिन जब ये आयरन के साथ रिएक्ट करता है तो ये F E S O four बनाता है जो आपका ग्रीन कलर का होता है। तो देखो कलर में चेंजमेंट आ रहा है कि नहीं आ रहा, तो हम लोग इजीली आइडेंटिफाई कर लेंगे कि Chemical Reaction अकर हुई है। इसी तरीके से अगर हम लोग कॉपर को हीट कर दें, मान लो कॉपर को अगर अपने लोगों ने हीट किया तो क्या बनेगा, कॉपर ऑक्साइड, और ये कॉपर ऑक्साइड आपका ब्लैक कलर का होता है। तो वैसे हमें पता है कॉपर किस कलर का होता है, ठीक है, और कॉपर को हमने जब बर्न किया ऑक्सीजन की प्रेजेंस में तो कॉपर ऑक्साइड का हमें पाउडर मिला जो कि ब्लैक कलर का था। तो हमने क्या कह दिया कि यहाँ पर कलर चेंज हो रहा है तो Chemical Reaction अकर हो रही होगी। ठीक इसी तरीके से अगर हम लोग जिंक की बात करें तो देखो जिंक कॉपर सल्फेट के साथ रिएक्ट करेगा तो कॉपर सल्फेट क्या होती है, ब्लू कलर की, लेकिन जिंक जब कॉपर सल्फेट के साथ रिएक्ट करता है तो जिंक सल्फेट बनाता है, और ये जिंक सल्फेट आपका कलरलेस नेचर का होता है। तो पहले तो हमारे बीकर में किस कलर का आता है, ब्लू कलर रहता है, लेकिन बाद में क्या हो जाता है आपका कलरलेस हो जाता है। क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? अब अपने लोग नेक्स्ट टॉपिक को डिस्कस करते हैं, that is evolution of gas. अब हम लोग जो है अगर किसी Chemical Reaction में गैस इवॉल्व हो रही है, गैस प्रोड्यूस हो रही है, तो भी हम लोग क्या बोल सकते हैं कि Chemical Reaction अकर हो रही है। फॉर एग्जाम्पल जिंक अगर हमारा सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्ट करता है तो ये क्या बनाता है, जिंक सल्फेट बनाता है, और यहां पर हाइड्रोजन गैस लिबरेट होती है। अब हमें तो पता नहीं है कि हाइड्रोजन गैस लिबरेट हो रही है कि नहीं लिबरेट हो रही है, बिकॉज आपकी जो हाइड्रोजन गैस होती है और आपकी जो ऑक्सीजन गैस होती है ये कैसी होती है, कलरलेस होती है, कलरलेस होती है एंड ओडोरलेस भी होती है, इसमें कोई स्मेल नहीं आती है। तो हमने क्या किया, इस हाइड्रोजन गैस को कहां पर ला करके रख दिया, इसके पास हमने फायर ला करके रख दी, कैंडल को ला करके रख दिया, तो जैसे ही हम लोग कैंडल को लेकर के आएंगे ये क्या करती है, ये पॉप साउंड को प्रोड्यूस करती है, क्योंकि जो आपका हाइड्रोजन फ्यूल होता है इसकी कैलोरीफिक वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है। तो इसकी कैलोरीफिक वैल्यू इतनी ज़्यादा होती है तो क्या होता है, जैसे ही हम लोग जो है इसको लेकर के आते हैं हीट के कॉन्टेक्ट में, क्या करता है, एक्सप्लोजन क्रिएट करता है। क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? तो हम लोग किस तरीके से हाइड्रोजन गैस के प्रेजेंस को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, तो हम लोग क्या करें, हम लोग जो है कैंडल को लेकर के आए बीकर के पास, और कैंडल क्या करेगी, पॉप साउंड को प्रोड्यूस करेगी। तो हम लोग इजीली आइडेंटिफाई कर लेंगे कि हमारी हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस हुई है। सिंपली इसी तरीके से अगर बेटा हम लोग कैल्शियम कार्बोनेट को हीट कर दें, तो कैल्शियम कार्बोनेट को हीट करेंगे तो यहाँ कैल्शियम ऑक्साइड बनेगा और कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनेगी। अब ये जो आपकी कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है बेटा, ये जब भी बीकर में प्रोड्यूस होती है तो ये क्या होती है, ये ड्रॉपलेट्स की फॉर्म में ऊपर की तरफ जाती है और एक साउंड प्रोड्यूस करती है सन से। जैसे आप लोग जो है थम्स अप पीते हो तो थम्स अप और जितनी भी कोल्ड ड्रिंक्स होती हैं उसमें लिखा होता है कार्बोनेटेड वाटर। कार्बोनेटेड वाटर का मतलब क्या है कि उसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड गैस मिक्स है। जैसे ही आप बॉटल खोलते हो एक सन्न से आवाज आती है कि नहीं आती है, और छोटे-छोटे ड्रॉपलेट्स भी ऊपर की तरफ जाते रहते हैं। तो यहां से हम लोग क्या कर सकते हैं, बड़े आसानी से कार्बन डाइऑक्साइड गैस के प्रेजेंस को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अदरवाइज आपको ये भी पता है कि जो CO2 gas होती है ये फायर एक्सटिंग्विशर का काम करती है, ये आग को बुझा देती है कि नहीं बुझा देती है। तो अगर हम लोग कैंडल जो है लेकर के जाएंगे बीकर के पास में, जिस बीकर में CO2 gas produce हो रही होगी, तो ये क्या करेगी, वहां पर कैंडल को बुझा देगी। इतना क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? तो इस तरीके से भी हम लोग क्या कर सकते हैं, रिएक्शन को आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि रिएक्शन अकर हो रही होगी। अब अगर हम लोग नेक्स्ट वे देखें कि किस तरीके से हम लोग आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि रिएक्शन हुई है कि नहीं हुई है, तो that is formation of precipitate. तो मान लीजिए अगर किसी रिएक्शन में प्रेसिपिटेट की फॉर्मेशन हो रही है तो वहां पर भी हम लोग क्या बोलेंगे कि Chemical Reaction अकर हुई है। फॉर एग्जाम्पल लेड नाइट्रेट जब हमारा पोटेशियम आयोडाइड के साथ रिएक्ट करता है तो ये क्या बनाता है, लेड आयोडाइड बनाता है और पोटेशियम नाइट्रेट रिलीज हो जाता है। अब ये जो लेड आयोडाइड होता है आपका बेटा, that is yellow in colour. ये क्या होता है आपका, ये येलो कलर का होता है और ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है बिकॉज यहाँ से हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है। तो नेक्स्ट तरीका क्या हो सकता है कि अगर प्रेसिपिटेट फॉर्म हो रहा है तो भी क्या हो रही होगी, Chemical Reaction अकर हो रही होगी। अब नेक्स्ट मेथड क्या हो सकता है, मान लीजिए हमने दो और दो से ज्यादा केमिकल सब्सटेंस को पास पास ला करके रख दिया और ये कंबाइन करे और एक न्यू सब्सटेंस की फॉर्मेशन हुई, और जैसे ही न्यू सब्सटेंस की फॉर्मेशन हुई तो जो बीकर है, अगर हमने बीकर को टच किया तो यहां से क्या हो रहा है, हीट प्रोड्यूस हो रही है, और या फिर क्या हो रही है, हीट एब्जॉर्ब हो रही है। तो अगर हीट प्रोड्यूस होगी तो बीकर गर्म हो जाएगा, हॉट होगा, हॉट फील होगा बीकर को जब टच करेंगे। और मान लो अगर हीट एब्जॉर्ब हो रही होगी तो जैसे आप याद करो, सपोज करो हम लोगों ने यहाँ पे अपने हैंड में क्या रखी, बर्फ को रखा, तो जिस पोर्शन में बर्फ को रखते थे तो वो पर्टिकुलर रीजन क्या हो जाता है, ठंडा हो जाता है कि नहीं हो जाता है। तो हमने क्या कहा, या तो हीट प्रोड्यूस होगी या हीट ऑब्जॉर्ब होगी। तो अगर हीट एब्जॉर्ब होगी तो क्या होगा, बीकर ठंडा हो जाएगा, हमको कूल लगेगा। और अगर हीट प्रोड्यूस होगी तो बीकर क्या लगेगा, गर्म लगेगा। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, सिंपली बीकर को टच करके भी ये आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि Chemical Reaction अकर हुई होगी या फिर नहीं हुई होगी। क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? और ऐसे सभी रिएक्शंस जिसमें क्या हो रहा है बेटा, हीट प्रोड्यूस हो रही है, तो आगे चल के आप देखोगे उनको Exothermic Reactions बोलते हैं। और ऐसे सभी रिएक्शंस जिसमें क्या हो रही है, हीट एब्जॉर्ब हो रही है किसी रिएक्शन में, वो आपके एंडोथर्मिक रिएक्शन होते हैं। उन, उनको अपने लोग अभी आगे डिटेल में समझेंगे। अब अपने लोग जो है नेक्स्ट टॉपिक को डिस्कस करते हैं, दैट इज Chemical Equation. तो Chemical Equation क्या है? सिंपली द मेथड और technique of representation of chemical equation is known as chemical equations. ठीक है, तो देखिए किसी भी Chemical Reaction को हम लोग जिस तरीके से, जिस मेथड से या जिस वे में रिप्रेजेंट करते हैं, उस रिप्रेजेंटेशन को, या आप यहाँ पे एक वर्ड और ऐड कर सकते हो, जो सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन होता है, जो सिंबल्स की हेल्प से हम लोग क्या करते हैं, किसी भी Chemical Reaction को रिप्रेजेंट करते हैं, वो मेथड और वो टेक्निक क्या कहलाता है, वो रिप्रेजेंटेशन ही हमारा Chemical Equations कहलाता है। और जनरली हमारे पास कितने टाइप की Equations होती हैं, तो we have two types of chemical equation. First one is word equation and the second one is chemical formula. तो देखिए अगर हम लोग word equation की बात करें तो यहाँ पर हम लोग अपनी Chemical Equation को इंग्लिश वर्ड्स की या सिंपल लैंग्वेज में रिप्रेजेंट करते हैं। For example magnesium when reacted with copper sulphate, तो हम लोगों ने यहाँ पे क्या किया, अपनी रिएक्शन को इंग्लिश वर्ड में यूज किया, रिप्रेजेंट किया। तो इस तरीके से जब हम लोग अपनी Chemical Reaction को रिप्रेजेंट करते हैं तो ये क्या कहलाता है, word equation कहलाता है। तो यहाँ पर क्या बन गया, देखो मैग्नीशियम सल्फेट बन गया और कॉपर बन गया। अब एक चीज आप लोग और देखिए कि देखो ए और बी दो केमिकल सब्सटेंस कंबाइन करे और एक नया सब्सटेंस, दो नए सब्सटेंस बने, दैट इज सी और डी। अब ये जो एरो है बेटा आपका Chemical Reactions में, ये जो एरो है, इन एरो का भी अपना मतलब होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर हमारा एरो का जो हेड है, देखिए इस पोर्शन को क्या बोलते हैं, हेड, और इस पोर्शन को बोलते हैं टेल। तो अगर हमारे एरो का जो हेड है वो राइट हैंड साइड की तरफ है तो हम लोग क्या बोलेंगे कि जो हमारी रिएक्शन हो रही है ये फॉरवर्ड डायरेक्शन में हो रही होगी। ठीक इसी तरीके से अगर हमारे एरो का जो हेड है ये बैकवर्ड साइड पे है, अगर ये लेफ्ट हैंड साइड पे है तो हम लोग क्या बोलेंगे कि हमारी जो रिएक्शन हो रही होगी ये बैकवर्ड डायरेक्शन में हो रही होगी।
और अगर हमारा एरो जो है इस तरीके से गिवन है कि मान लीजिए एक हाफ एरो इस तरीके से बना है और एक हाफ एरो ऐसे बना है, तो इस तरीके से जब भी हमारे पास एरो गिवन होगा तो हम लोग क्या बोलेंगे कि जो हमारी रिएक्शन है ये इक्विलिब्रियम स्टेट में है। यहाँ पर 50% रिएक्टेंट बनना होगा और 50% क्या बनना होगा, प्रोडक्ट बनना होगा। क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? ठीक। नाउ अब हम लोग जो है नेक्स्ट मेथड को देखते हैं, that is on the basis of chemical formula. तो जब भी हम लोग जो है अपनी Chemical Equation को क्या करते हैं, केमिकल फॉर्मूले के टर्म में रिप्रेजेंट करते हैं, तो ये आपका क्या कहलाता है, केमिकल फार्मूला टाइप कहलाता है। ठीक है, तो जैसे मैग्नीशियम को हम लोगों ने यहाँ पे क्या किया, Mg से डिनोट किया, मैग्नीशियम ऑक्सीजन के साथ क्या किया, कंबाइन किया, मैग्नीशियम ऑक्साइड बन गया। तो ये जो रिप्रेजेंटेशन है, ये सिंबल्स की हेल्प से जो हम लोग रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं, ये केमिकल फॉर्मूले के अंदर आता है। नाउ इसी तरीके से कार्बन मोनोऑक्साइड जब आपका हाइड्रोजन गैस के साथ कंबाइन किया तो इसने क्या बनाया, in the presence of 300 atmospheric pressure. जब हम लोगों ने इसको कितना प्रेशर दिया, 300 एटमॉस्फेरिक प्रेशर दिया, तो यहाँ पे मेथनॉल बना, that is C H three O H. तो यहाँ पर आप लोग देखो जो हम लोगों ने 300 एटीएम प्रेशर प्रोवाइड किया है, ये क्या है, एक्सटर्नल एजेंट। और मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि ऐसे सब्सटेंस जो किसी भी रिएक्शन में ऐड करें हम लोग और रिएक्शन के रेट को क्या कर दें, इंक्रीज कर दें या फिर डिक्रीज कर दें, ऐसे सभी सब्सटेंस क्या कहलाते हैं, कैटलिस्ट कहलाते हैं। तो यहाँ पर आप देखो जैसे ही हम लोगों ने प्रेशर बढ़ाया तो रिएक्शन क्या हो गई, अकर हो गई। तो यहाँ पर आपका ये क्या है, कैटलिस्ट के तरीके से बिहेव कर रहा है कि नहीं कर रहा है, कैटलिस्ट समझ में आ गए। तो वो सब्सटेंस जो क्या करेंगे, किसी भी रिएक्शन की स्पीड को या तो इंक्रीज कर देंगे या फिर डिक्रीज कर देंगे, ऐसे सब्सटेंस क्या कहलाएँगे, कैटलिस्ट कहलाएँगे। अब हम लोग जो है नेक्स्ट टॉपिक को डिस्कस करते हैं, that is types of chemical equation. तो देखिए जनरली हमारे पास दो तरीके की Chemical Equations होती हैं। पहले हमारे पास क्या है, balanced chemical equation and the second one is unbalanced chemical equation. इस Unbalanced Chemical Equation को हम लोग स्केलेटल इक्वेशन भी बोलते हैं और ये नेम आप लोग याद रखिएगा क्योंकि यहाँ से बोर्ड एग्जाम में 2015 में क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा गया था। तो देखिए सबसे पहले अपने लोग क्या बात करेंगे, Balanced Chemical Equation क्या होती है। तो देखिए ऐसे सभी Chemical Equations जिसमें क्या हो रहा है कि जो रिएक्टेंट साइड हम लोग डिफरेंट डिफरेंट एटम्स का यूज कर रहे हैं, अगर वो प्रोडक्ट साइड जो हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट एटम्स हैं उनके बराबर आ जा रहा है, मींस जो टोटल नंबर ऑफ एटम्स हैं रिएक्टेंट साइड, अगर वो हमारे टोटल नंबर ऑफ एटम्स के बराबर आ रहा है प्रोडक्ट साइड के, तो उस कंडीशन में जो इक्वेशन होगी that is known as balanced chemical equation. For example अगर हाइड्रोजन और आयोडीन की बात करें तो रिएक्टेंट साइड हमारे पास हाइड्रोजन के दो एटम और आयोडीन के भी हमारे पास रिएक्टेंट साइड दो एटम है।
प्रोडक्ट साइड क्या बन रहा है, हाइड्रोजन आयोडाइड। तो हाइड्रोजन आयोडाइड की अगर अपने लोग बात करें तो देखो दो हाइड्रोजन के एटम और दो आयोडीन के एटम, तो जितने रिएक्टेंट साइड हाइड्रोजन आयोडीन के एटम है उतना ही प्रोडक्ट साइड हाइड्रोजन आयोडीन के एटम है। तो इस तरीके से हम लोग इसको क्या बोलेंगे, ये हमारी Balanced Chemical Equation है। अब यहां से एक क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है कि why we are going to balance our chemical equation. तो देखिए हम लोग अपनी Equations को बैलेंस करते हैं to satisfy the law of conservation of mass, क्योंकि हमको पहले से ही पता है कि मास को ना तो क्रिएट किया जा सकता है ना ही मास को डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। तो रिएक्टेंट साइड जो डिफरेंट डिफरेंट एटम्स हैं उनका जो मास होगा वो क्या रहा होगा, प्रोडक्ट साइड जो डिफरेंट डिफरेंट एटम्स हैं उनके मास के बराबर होगा। दैट्स वाई हम लोगों को क्या करना पड़ता है, Equations को बैलेंस करना पड़ता है। क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? मैं आप लोगों को हर एक चीज बहुत डिटेल में और बहुत ईजी वे में समझाते हुए चल रहा हूं। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब और फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर कर दीजिएगा। अब इसी तरीके से हम लोग जो है Unbalanced Chemical Equation के बारे में बात कर लेते हैं। तो Unbalanced Equation को हम लोग स्केलेटल Equation के नाम से भी जानते हैं। तो ऐसे Chemical Reactions जिनमें जो रिएक्टेंट साइड हमारे एटम्स हैं अगर वो प्रोडक्ट साइड एटम्स के सम के बराबर नहीं आ रहे हैं, मान लीजिए रिएक्टेंट साइड हमारे पास यहाँ देखो क्या है, हाइड्रोजन के दो एटम है और ऑक्सीजन के दो एटम है, क्योंकि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन कंबाइन करके क्या बना रहा है, वाटर बना रहा है। लेकिन प्रोडक्ट साइड हमारे पास हाइड्रोजन के तो दो एटम हैं लेकिन रिएक्टेंट का सिर्फ एक एटम है। तो क्या ये रिएक्शन Balanced है? तो आपने कहा ये रिएक्शन Unbalanced है, क्योंकि रिएक्टेंट साइड जो हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स के एटम थे वो product side different different elements के एटम्स के सम के बराबर नहीं आ रहा है। तो ऐसे सभी रिएक्शंस को हम लोग क्या बोलते हैं, इन सभी रिएक्शंस को हम लोग Unbalanced Chemical Equation बोलते हैं। नाउ, अब हम लोग जो है एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करते हैं, that is how to balance chemical equation. आखिर हम लोग किस तरीके से जो है बहुत इजी मेथड की हेल्प से अपनी Chemical Equations को बैलेंस कर सकते हैं। आपको ये तो समझ में आ गया why chemical equations are balanced. हम लोग Chemical Equations को इस वजह से बैलेंस करते हैं तो satisfy the law of conservation of mass. लेकिन Chemical Equations को बैलेंस कैसे करेंगे? तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, रिएक्शन में मेटल्स को बैलेंस करेंगे, देन हम लोग जो है नॉन मेटल्स को बैलेंस करेंगे और उसके बाद हाइड्रोजन और ऑक्सीजन एटम्स को बैलेंस करेंगे। इन सबको बैलेंस करने के बाद हम लोग जो सल्फेट है, फॉस्फेट हुआ, नाइट्रेट हुआ, इन सबको एज ए मॉलिक्यूल कंसिडर करके एक साथ ही बैलेंस करेंगे, इंडिविजुअल नहीं बैलेंस करेंगे। क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? तो यहां पर हम लोग जो बैलेंसिंग का मेथड यूज करते हैं बेटा, Chemical Equations को बैलेंस करने के लिए class 10 में इस मेथड को बोलते हैं हिट एंड ट्रायल मेथड। इसको क्या बोलते हैं? Hit and trial method. तो आप लोग एक एक करके हमारे साथ जो है बैलेंसिंग को करना सीखो। यहाँ पर देखिए रिएक्टेंट साइड हमारे पास हाइड्रोजन के कितने एटम है? दो एटम। और रिएक्टेंट साइड हमारे पास हाइड्रोजन ऑक्सीजन के कितने एटम है? दो एटम। लेकिन अगर हम लोग प्रोडक्ट साइड देखें तो प्रोडक्ट साइड हमारे पास हाइड्रोजन का तो दो एटम है, लेकिन ऑक्सीजन का एक एटम है। तो हम लोग क्या करेंगे भाई, क्योंकि हमारे पास रिएक्टेंट साइड ऑक्सीजन के दो एटम है, तो हमें इस इक्वेशन को क्या करना पड़ेगा, बैलेंस करने के लिए प्रोडक्ट साइड क्या करना पड़ेगा, टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा। जैसे ही हमने टू से मल्टीप्लाई किया तो देखो ऑक्सीजन तो बैलेंस हो गई, रिएक्टेंट साइड और ऑक्सीजन प्रोडक्ट साइड ऑक्सीजन के कितने एटम हो गए, दो एटम। लेकिन हाइड्रोजन जो है अब प्रोडक्ट साइड हाइड्रोजन के कितने एटम, फोर एटम, लेकिन रिएक्टेंट साइड हाइड्रोजन के कितने एटम है, दो एटम। तो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये जो हमारी क्या होगी, ये जो रिक्वायर्ड इक्वेशन होगी ये हमारी Balanced इक्वेशन हो जाएगी। तो ये आपकी बेसिक रिएक्शन है। नेक्स्ट हमारे पास बेसिक रिएक्शन क्या है, हाइड्रोजन जब क्लोरीन के साथ कंबाइन किया तो देखो रिएक्टेंट साइड हाइड्रोजन के कितने एटम है, दो एटम, क्लोरीन के कितने एटम है, दो एटम। लेकिन अगर हम लोग प्रोडक्ट साइड देखें तो हाइड्रोजन का भी एक एटम है और क्लोरीन का भी एक एटम है। तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो जैसा ही हमने टू से मल्टीप्लाई किया तो ये हमारे पास क्या आ गई, ये हमारी रिक्वायर्ड Balanced इक्वेशन आ गई कि नहीं आ गई। इस तरीके से आप लोगों को क्या करना है, इक्वेशंस को बैलेंस करना है। अब हम लोग जो है कुछ कॉम्प्लेक्स रिएक्शंस को उठाते हैं जो हमारे एग्जाम्स में पूछी जाती हैं। तो देखिए कॉपर सल्फेट जब सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्ट करता है तो कॉपर हाइड्रोक्साइड बनाता है और सोडियम सल्फेट बनाता है। हमें क्या करना है, इस रिएक्शन को बैलेंस करना है। तो सबसे पहले हम लोग इसको लिख दे रहे हैं। अब आप देखो इक्वेशन को बैलेंस करने के लिए सबसे पहले अपने लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग जो है इन कॉम्प्लेक्स इक्वेशंस को बैलेंस करने के लिए मेटल को बैलेंस करेंगे, फिर नॉन मेटल, देन इसके बाद क्या आएगा आपका ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के एटम, और उसके बाद आपका जो सल्फेट हो गया, फॉस्फेट हो गया, इसको एक साथ बैलेंस करेंगे। तो आप जरा देखो रिएक्टेंट साइड हमारे पास कॉपर क्या है, मेटल है, तो रिएक्टेंट साइड कॉपर का एक एटम और प्रोडक्ट साइड भी कॉपर का एक एटम। वहीं पे अगर अपने लोग देखें रिएक्टेंट साइड हमारे पास सोडियम का तो एक एटम है, लेकिन प्रोडक्ट साइड सोडियम के दो एटम है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई करेंगे कि नहीं करेंगे। जैसे ही हमने टू से मल्टीप्लाई किया तो आप एक बात बताओ, क्या हमारा सोडियम बैलेंस हो गया और कॉपर भी हमारा बैलेंस हो गया। अब हम लोग किसको बैलेंस करते हैं, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के एटम को। तो आप जरा देखो यहाँ पे हमारे पास रिएक्टेंट साइड दो ऑक्सीजन के एटम है और दो हाइड्रोजन के एटम है। यहाँ पे आप देखो टू इंटू ओ ऑक्सीजन और टू इंटू एच दो हाइड्रोजन के एटम। सल्फेट को अपने लोग एज ए होल लेकर के चलेंगे तो इसको नहीं देखना है। प्रोडक्ट साइड हमारे पास ऑक्सीजन के कितने एटम है, देखो टू ऑक्सीजन के एटम इधर हो गए और दो हाइड्रोजन के एटम हो गए। तो क्या ऑक्सीजन और हाइड्रोजन बैलेंस है कि नहीं है? तो आपने कहा सर ये तो ऑलरेडी बैलेंस है। और अगर हम लोग सल्फेट के मॉलिक्यूल को कंसिडर करें तो रिएक्टेंट साइड हमारे पास एक एस ओ फोर है और प्रोडक्ट साइड भी हमारे पास एक एस ओ फोर का मॉलिक्यूल है। तो ये जो इक्वेशन होगी हमारी, this is the required balanced equation. ये हमारी क्या हो जाएगी, Balanced equation हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी? नेक्स्ट रिएक्शन को देखते हैं, दैट इज मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड जब हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्ट करेगा तो मैग्नीशियम क्लोराइड बनाएगा प्लस वाटर बनाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले अपने लोग क्या करेंगे, मेटल को बैलेंस करेंगे। तो आप खुद देखिए रिएक्टेंट साइड मैग्नीशियम हमारे पास एक एटम है और प्रोडक्ट साइड भी मैग्नीशियम का एक एटम है, इसका मतलब मैग्नीशियम तो बैलेंस है। अब हम लोग नॉन मेटल को देखेंगे तो आपने कहा सर नॉन मेटल क्या है हमारा, क्लोरीन। तो आपने कहा सर क्लोरीन की अगर अपने लोग बात करें इस रिएक्शन में तो रिएक्टेंट साइड हमारे पास क्लोरीन का सिर्फ एक एटम है, बट प्रोडक्ट साइड हमारे पास क्लोरीन के कितने एटम है? आपने कहा सर प्रोडक्ट साइड हमारे पास क्लोरीन के दो एटम है। तो हम लोग क्या करेंगे बेटा, यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई करेंगे कि नहीं करेंगे? तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, two molecules of hydrochloric acid. तो देखो दो क्लोरीन हो गए कि नहीं हो गए। अब आप देखो जरा, हमारे पास बेटा रिएक्टेंट साइड हाइड्रोजन के दो इधर एटम है और देखो दो इधर हो गए, चार एटम है कि नहीं है। बट प्रोडक्ट साइड हमारे पास हाइड्रोजन के सिर्फ दो एटम है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई करेंगे कि नहीं करेंगे? तो देखो हाइड्रोजन के कितने एटम हो गए, चार एटम हो गए। तो रिएक्टेंट साइड हाइड्रोजन के चार एटम, प्रोडक्ट साइड भी हाइड्रोजन के चार एटम। ऑक्सीजन बेटा यहाँ पे आप देख लो, इट इज ऑलरेडी बैलेंस्ड। देखिए रिएक्टेंट साइड हमारे पास दो ऑक्सीजन और प्रोडक्ट साइड भी दो ऑक्सीजन के एटम। तो ये इक्वेशन हमारी क्या हो जाएगी, this is the required balanced equation. अब आप लोग अगर चाहो तो मैं आप लोगों के लिए एक सेपरेट वीडियो बना सकता हूँ जिसमें मैं आप लोगों को Chemical Formulae बनाना सिखा दूंगा और कैसे Chemical Reactions करते हैं उनके भी क्वेश्चंस और प्रैक्टिस करा दूंगा, जिससे आपको और अच्छे से समझ में आ जाए। तो आप लोग कमेंट कर दीजिएगा अगर आपको सेपरेट वीडियोस चाहिए। तो देखिए अगर हम लोग Chemical Reactions की बात करें तो जितने भी रिएक्शंस हैं उन सबको हम लोग क्या कर सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में पुटअप कर सकते हैं। तो जनरली हम लोगों को चार टाइप के Chemical Reactions देखने हैं। फर्स्ट वन इज कॉम्बिनेशन और addition reaction, second one is decomposition reaction, third one is displacement reaction जिसको हम लोग सिंगल Displacement Reaction भी बोलते हैं, और फोर्थ हमारा क्या हो जाएगा, Double Displacement Reaction. तो एक एक करके हम लोग क्या करेंगे बेटा, इन सभी रिएक्शंस को अच्छे तरीके से समझेंगे। तो देखिए हमारा फर्स्ट रिएक्शन क्या है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन और एडिशन रिएक्शन। तो आपको इसके नाम से ही समझ में आ रहा है कॉम्बिनेशन रिएक्शन।
एडिशन रिएक्शन, मतलब ऐड करना है। तो हमने क्या किया बेटा, जब दो या दो से ज्यादा रिएक्टेंट्स को क्या किया, कंबाइन किया, हमने दो या दो से ज्यादा केमिकल सब्सटेंस ले लिए और इनको क्या कर दिया, कंबाइन कर दिया। और कंबाइन करने के बाद अगर हमारे पास एक सिंगल प्रोडक्ट बच रहा है तो ये इस टाइप की सारी रिएक्शंस को हम लोग क्या बोल देते हैं, कॉम्बिनेशन रिएक्शंस और एडिशन रिएक्शन। आप ये याद रखिएगा कि जब भी दो या दो से ज्यादा रिएक्टेंट्स कंबाइन करके एक सिंगल प्रोडक्ट बनाएंगे तो वहां पर क्या होगा, हमेशा बेटा एडिशन और कॉम्बिनेशन रिएक्शन होगा। और जब भी कॉम्बिनेशन और एडिशन रिएक्शंस होते हैं आपकी, यहाँ पर बेटा हीट प्रोड्यूस होती है। क्या होता है यहाँ पर, हीट प्रोड्यूस होती है। इसी वजह से हम लोग क्या कहते हैं कि generally combination reactions exothermic nature को शो करते हैं। क्लियर हो गया? फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग रिएक्शन देखें तो कैल्शियम ऑक्साइड जब वाटर के साथ रिएक्ट करता है तो कैल्शियम ऑक्साइड को क्विक लाइम के नाम से जानते हैं। तो ये जब वाटर के साथ रिएक्ट करता है तो ये बनाता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, जो हमारा क्या होता है, स्लेक्ड लाइम बोला जाता है, और ये वाइट वॉशिंग में यूज होता है। नाउ कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ अगर हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड की रिएक्शन करा दें बेटा तो कैल्शियम कार्बोनेट बनता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, लाइम स्टोन भी बोलते हैं। ठीक है, क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? देखो यहाँ पे सिंगल प्रोडक्ट बन रहा है कि नहीं बन रहा। ठीक इसी तरीके से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन कंबाइन करके क्या बना रहा है, वाटर बना रहा है। तो यहाँ पर भी क्या बन रहा है, सिंगल सब्सटेंस बन रहा है कि नहीं बन रहा है, यहाँ पर भी आपका सिंगल प्रोडक्ट बन रहा है। तो ये सभी रिएक्शंस आपके क्या हो गए, कॉम्बिनेशन रिएक्शन और एडिशन रिएक्शंस में आ गए। अब देखो जिस तरीके से अपने लोगों ने अभी कॉम्बिनेशन रिएक्शन पढ़ा था, जस्ट उसका अपोजिट क्या होता है, Decomposition Reaction. तो Decomposition Reaction क्या होंगे, ऐसे रिएक्शन जिसमें एक complex reactant, complex reactant means बड़ा रिएक्टेंट, अगर दो या दो से ज्यादा प्रोडक्ट्स में क्या कर जाए, ब्रेक कर जाए, तो वो सारे रिएक्शंस को हम लोग क्या बोल देते हैं, Decomposition Reaction बोल देते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग फेरस सल्फेट को देखें तो एक कॉम्प्लेक्स रिएक्टेंट है, इसको हम लोगों ने हीट दी तो यहाँ पे क्या बना, F E two O three that is ferric oxide plus sulphur dioxide और सल्फर ट्राइऑक्साइड। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, एक कॉम्प्लेक्स रिएक्टेंट दो या दो से ज्यादा क्या बना रहा है, प्रोडक्ट बना रहा है। तो ये सभी रिएक्शन किसके अंदर कैटेगराइज करी जाएंगी, Decomposition Reactions कहलाएंगी। और यहाँ पर जो सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राइऑक्साइड गैस बनती है बेटा, इसकी जो स्मेल होती है ये बहुत ही पंजेंट स्मेल होती है, रॉटन एग्स की तरीके से इसकी स्मेल होती है। नेक्स्ट देखिए आप, कैल्शियम कार्बोनेट को अगर हीट किया तो कैल्शियम ऑक्साइड बना और कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनी। तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस जब भी बनती है तो ब्रिस्क एफरवेसेंस के साथ बनती है। क्लियर हुआ कि नहीं क्लियर हुआ? तो यहाँ पर भी क्या हो रहा है, एक रिएक्टेंट क्या कर रहा है, दो या दो से ज़्यादा प्रोडक्ट की फॉर्मेशन कर रहा है। ठीक इसी तरीके से लेड नाइट्रेट बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है बेटा ये। अगर हम लोग लेड नाइट्रेट को हीट कर दें तो क्या बनता है, लेड ऑक्साइड बनता है प्लस नाइट्रोजन डाइऑक्साइड बनता है और ऑक्सीजन गैस बनती है। तो यहाँ पर जो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस बन रही है, फर्स्ट ऑफ ऑल ये कैसी होती है, ब्राउन कलर की फ्यूम्स प्रोड्यूस करती है। तो यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है।
तो आपको ये क्लियर हो गया कि जब भी हमारा एक कॉम्प्लेक्स रिएक्टेंट दो या दो से ज़्यादा प्रोडक्ट्स की फॉर्मेशन करेगा तो वहाँ पर Decomposition Reaction होगी। अब ये जो Decomposition Reaction होती है बेटा, ये भी हमारे पास थ्री टाइप्स की होती है। तो एक एक करके अब हम लोग क्या करेंगे, हर एक टाइप को अच्छे तरीके से समझते हुए चलेंगे। तो देखिए फर्स्ट रिएक्शन हमारी है that is thermal decomposition. Thermal means बेटा क्या होता है, हीट। तो जब भी हम लोग जो है कॉम्प्लेक्स रिएक्टेंट को हीट प्रोवाइड करेंगे, हीट की हेल्प से क्या करेंगे, ब्रेक करेंगे, तो वो रिएक्शंस हमारी क्या कहलाएंगी, थर्मल Decomposition। तो देखो कैल्शियम कार्बोनेट और फेरस सल्फेट को हम लोगों ने हीट सप्लाई करी थी कि नहीं करी थी, तो हीट सप्लाई करी तो क्या हो गया, ये दो या दो से ज़्यादा रिएक्टेंट्स में ब्रेक कर गया। तो ये सारे रिएक्शंस आपके थर्मल Decomposition Reactions कहलाएंगे। ठीक इसी तरीके से अगर हम लोग नेक्स्ट रिएक्शन को देखें that is photochemical decomposition या फोटोलिटिक Decomposition। तो देखिए जब भी हम लोग जो है किसी कॉम्प्लेक्स रिएक्टेंट को सनलाइट के प्रेजेंस में क्या करते हैं, ब्रेक करते हैं, तो वहां पर जो रिएक्शन होती है हमारी, जो Decomposition Reaction वहां पर अकर होती है that is known as photochemical decomposition या photolytic decomposition. For example silver chloride को और सिल्वर ब्रोमाइड को अगर हम लोग सनलाइट के प्रेजेंस में फ्री छोड़ दें तो ये क्या कर जाता है, ये सिल्वर और क्लोरीन में डिकम्पोज हो जाता है और ये क्या करता है बेटा, ग्रे कलर की फॉर्मेशन करता है। ये जो सिल्वर यहाँ पे आपका बनता है ये ग्रे कलर का हो जाता है। और ये पर्टिकुलर रिएक्शन आपकी कौन सी रिएक्शन कहलाती है, black and white photography reaction. बहुत इंपॉर्टेंट है ये आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसी वजह से सिल्वर क्लोराइड और सिल्वर ब्रोमाइड को जो है बेटा आपका ये सनलाइट से बिल्कुल दूर रखा जाता है, हर प्रकार की लाइट से इसको बिल्कुल दूर करके रखा जाता है, because जैसे ही ये सनलाइट के प्रेजेंस में आती है ये डिकम्पोज होकर के सिल्वर और क्लोरीन को फॉर्म करती है। तो ये रिएक्शन आपकी black and white photography reaction कहलाती है। तो अगर हम लोग इलेक्ट्रोलिटिक Decomposition के बारे में बात करें तो अब यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया, देखिए हम लोगों ने एक कॉम्प्लेक्स रिएक्टेंट को इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प से क्या कर दिया, ब्रेक कर दिया। तो ऐसी सभी रिएक्शंस आपकी इलेक्ट्रोलिटिक Decomposition Reactions कहलाएंगी। फॉर एग्जांपल वाटर को हम लोगों ने इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करी तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस बनी। तो let us suppose हम लोगों ने क्या लिया बेटा, एक बीकर ले लिया। इस बीकर में हम लोगों ने दो रॉड ले ली हैं, ठीक है, हमारे पास दो टेस्ट ट्यूब है और यहाँ पर हम लोगों ने दो ग्रेफाइट की रॉड ले ली। हमारे पास क्या है यहाँ पे, ग्रेफाइट की रॉड है, ठीक। और यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया, इस इन दोनों रॉड्स के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करी। तो जैसे ही हम लोगों ने इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करी तो वाटर आपका क्या करेगा, ब्रेक करेगा। ये वाटर आपका ब्रेक करेगा हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस में, ठीक है। तो आपकी जो ऑक्सीजन गैस होगी ये किसके पास चली जाएगी, या ये आपकी ऑक्सीजन गैस एनोड के पास चली जाएगी, और जो हाइड्रोजन होगा आपका ये आपका कैथोड के पास जाएगा, क्योंकि कैथोड आपका क्या होगा, नेगेटिव नेचर को शो करेगा, और एनोड आपका क्या करेगा, पॉजिटिव नेचर को शो करेगा।
तो पॉजिटिव के पास क्या जाएगा, नेगेटिव। तो आपका एनोड पॉजिटिव था तो ऑक्सीजन पहुंच गई और कैथोड आपका नेगेटिव था तो यहाँ पर हाइड्रोजन गैस पहुंच गई। अगर हम लोग यहाँ पे गैस के मॉलिक्यूल के रेशियो को देखें तो देखिए टू मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर क्या कर रहा है बेटा, two molecules of hydrogen gas और एक मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन गैस की फॉर्मेशन कर रहा है। तो जब भी आपकी जो गैस फॉर्म हो रही होगी तो यहाँ पे टू मॉलिक्यूल्स हाइड्रोजन गैस बनेगी और एक मॉलिक्यूल आपकी क्या बन रही होगी, ऑक्सीजन गैस की फॉर्मेशन हो रही होगी। अब हम लोग जो है बेटा Exothermic और Endothermic Reactions के बारे में बात कर लेते हैं। मैंने आपको पहले भी बता रखा था कि ऐसे सभी रिएक्शंस जिसमें क्या हो रहा होगा, आपकी हीट प्रोड्यूस हो रही होगी, वो सारी रिएक्शंस क्या कहलाएंगी, Exothermic Reactions कहलाएंगी। जितनी भी Combinations Reactions हैं क्या होती हैं, Exothermic नेचर को शो करती हैं। क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? तो देखो कैल्शियम ऑक्साइड वाटर के साथ मिक्स होगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनेगा और यहाँ पर हीट प्रोड्यूस होगी। ठीक इसी तरीके से कैल्शियम ऑक्साइड जब आपका कार्बन डाइऑक्साइड गैस के साथ मिक्स होगा तो कैल्शियम कार्बोनेट बनेगा, यहाँ पर भी क्या होगी, हीट प्रोड्यूस होगी। देखो कैल्शियम ऑक्साइड बेटा वाटर के साथ, कैल्शियम ऑक्साइड आपका चूना होता है, आप लोगों ने घर में देखा होगा चूने को वाटर में मिक्स करते हैं तो खूब अमाउंट में हीट प्रोड्यूस होती है। तो ये आपका क्या है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, ठीक है, जिसको स्लेक्ड लाइम भी बोलते हैं। अब हम लोग जो है बेटा नेक्स्ट टॉपिक को देखते हैं, दैट इज Endothermic Reaction. तो देखो Endothermic Reactions आपकी वो रिएक्शंस होने वाली हैं जिसमें क्या होगा बेटा, हीट एब्जॉर्ब होगी। तो जितने भी Decomposition Reactions हो रही थी, देखो इसमें क्या हो रहा है, इस कैल्शियम कार्बोनेट ने क्या किया, हीट को एब्जॉर्ब किया। तो हीट को जब एब्जॉर्ब किया तो क्या हो गया होगा भाई, जो हमारा बीकर हो गया होगा ठंडा हो गया होगा। तो हीट को जब इसने एब्जॉर्ब किया तभी तो ये ब्रेक हुआ कि नहीं हुआ। तो ऐसे सभी रिएक्शन जिसमें क्या हो रही है, हीट एब्जॉर्ब हो रही है, वो आपके Endothermic Reactions होते हैं। और जब हम बीकर को टच करते हैं तो हमें कैसा लगता है, ठंडा लगता है। तो कैल्शियम कार्बोनेट को जब हम लोगों ने डिकम्पोज किया तो कैल्शियम ऑक्साइड बना और सी ओ टू गैस बनी। क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? अब हम लोग जो है Displacement Reactions और Double Displacement Reactions के बारे में बात करते हैं। यहां से बेटा हर साल आपके बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है। तो देखिए Displacement Reactions बेटा आपकी दो टाइप की होती हैं। First one is single displacement reaction and the second one is double displacement reaction. तो एक एक करके हम लोग क्या करेंगे, सिंगल Displacement Reaction को समझेंगे और फिर हम लोग क्या करेंगे, Double Displacement Reaction के बारे में बात करेंगे। तो देखिए सबसे पहले अपने लोग समझते हैं कि Displacement Reaction क्या होती है, जिसको सिंगल Displacement Reaction भी बोलते हैं। तो देखिए सिंगल Displacement Reaction में क्या होता है बेटा, जब एक मोर रिएक्टिव एलिमेंट, जब एक मोर रिएक्टिव एलिमेंट क्या करता है, एक लेस रिएक्टिव एलिमेंट को उसकी सोल्यूशन से क्या करता है, डिस्प्लेस कर देता है। तो ऐसे सारे रिएक्शंस क्या कहलाते हैं, सिंगल Displacement Reactions और Displacement Reaction कहलाते हैं। For example iron copper sulphate के साथ रिएक्ट किया तो देखो इसने क्या किया, आयरन एक मोर रिएक्टिव एलिमेंट है तो इसने कॉपर सल्फेट को के साथ रिएक्ट किया तो कॉपर को क्या किया, उसके सोल्यूशन से डिस्प्लेस कर दिया और फेरस सल्फेट बनाया। तो जितने भी Displacement Reaction होंगे बेटा, यहाँ पर क्या हो रहा होगा, कलर चेंज हो रहा होगा। और Displacement Reaction हमेशा कब होगा, जब एक मोर रिएक्टिव एलिमेंट एक लेस रिएक्टिव एलिमेंट को उसकी सोल्यूशन से डिस्प्लेस कर देगा। इसी तरीके से जिंक सल्फेट को सोडियम के साथ रिएक्ट किया तो सोडियम सल्फेट बन गया, कॉपर सल्फेट को जिंक के साथ रिएक्ट करा तो जिंक सल्फेट बन गया। तो जितने भी बेटा आपके Displacement Reactions हैं, ठीक है, इसको आप सही कर लीजिए, जितने भी आपके Displacement Reactions हैं इन सब में क्या होता है, कलर चेंज होता है। अब यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल ये आता है कि हम लोग किस तरीके से आइडेंटिफाई करें कि कौन सा एलिमेंट आपका मोर रिएक्टिव होगा और कौन सा एलिमेंट आपका लेस रिएक्टिव होगा। तो उसके लिए हम लोगों को रिएक्टिविटी सीरीज के बारे में समझना होगा। तो देखिए रिएक्टिविटी सीरीज में हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एलिमेंट्स को उनके रिएक्टिविटी के ऑर्डर के बेसिस पे कि कौन सा एलिमेंट मोर रिएक्टिव है और कौन सा एलिमेंट लेस रिएक्टिव है, उसके रिएक्टिविटी के ऑर्डर पे क्या करते हैं, वर्टिकली अरेंज करते हैं। तो जो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव एलिमेंट होता है वो टॉप पे होता है और जो लीस्ट रिएक्टिव एलिमेंट होता है वो बॉटम पे होता है। तो इसको याद करने की ट्रिक क्या है आपकी, केदारनाथ का माली आलू जरा फीके से पकाता है। तो potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, tin, lead, hydrogen. क्यों हम आज आए, तो कॉपर, मरकरी, सिल्वर और गोल्ड। तो इस तरीके से आप लोग जो है बड़े आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हो कि कौन सा एलिमेंट ज़्यादा रिएक्टिव है और कौन सा एलिमेंट कम रिएक्टिव है। तो यहाँ पर आप जरा देखो, हम लोगों ने रिएक्शन देखी थी कि कॉपर सल्फेट जिंक के साथ रिएक्ट कर रहा है। तो ज़रा देखिए जिंक आपका क्या रिएक्टिविटी सीरीज में पहले है कि नहीं है, तो जिंक आपका मोर रिएक्टिव है एज कंपेयर टू कॉपर। तो ये क्या करेगा, कॉपर को उसकी सोल्यूशन से डिस्प्लेस कर देगा। तो ये आपका रिएक्टिविटी सीरीज हो गया। अब हम लोग जो है नेक्स्ट टॉपिक को डिस्कस करते हैं, that is double displacement reaction. तो देखिए Double Displacement Reaction में क्या होता है बेटा कि यहाँ पर जो है हमारे दो सब्सटेंस के बीच में जो दो रिएक्टेंट्स हैं उनके आयंस के बीच में क्या होता है, म्यूचुअल एक्सचेंज होता है। देखिए सोडियम सल्फेट और बैरियम क्लोराइड, तो सोडियम सल्फेट क्या बनाएगा, Na पॉजिटिव, और बैरियम क्लोराइड क्या बनाएगा, Ba का 2 पॉजिटिव। तो देखो सोडियम किसके पास चला जाएगा, क्लोरीन के पास, और बैरियम किसके पास चला जाएगा, सल्फेट के पास। तो ऐसे सभी रिएक्शंस जिसमें क्या हो रहा है, रिएक्टेंट साइड आयंस का क्या हो रहा है, म्यूचुअल एक्सचेंज हो रहा है, तो ये सारे रिएक्शंस आपके Double Displacement Reactions कहलाते हैं। तो यहाँ पे देखिए सोडियम सल्फेट बैरियम क्लोराइड के साथ रिएक्ट करेगा तो सोडियम क्लोराइड बनाएगा और बैरियम सल्फेट बनाएगा। जितने भी आपके Double Displacement Reactions होते हैं बेटा, इनको हम लोग क्या बोलते हैं, इनको प्रेसिपिटेट रिएक्शंस भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, प्रेसिपिटेट रिएक्शंस भी बोलते हैं। और ये बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम करते हैं, they consume a lot of time. Clear हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? तो Double Displacement Reactions में क्या होता है, रिएक्टेंट साइड आयंस का म्यूचुअल एक्सचेंज होता है।
अब हम लोग जो है नेक्स्ट टॉपिक को डिस्कस करते हैं, that is oxidation and reduction reaction. तो देखो ऑक्सीडेशन और रिडक्शन रिएक्शन क्या होता है। ऑक्सीडेशन एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें अगर हमारे ऑक्सीजन के एटम्स का एडिशन हो जाए किसी भी रिएक्शन में, या फिर हाइड्रोजन के एटम्स का रिमूवल हो जाए, तो हम लोग क्या बोल देंगे कि यहाँ पर ऑक्सीडेशन हो रहा है। फॉर एग्जाम्पल देखो कॉपर ऑक्साइड हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट किया तो इसने क्या बनाया, कॉपर बनाया और वाटर बनाया। तो देखो हाइड्रोजन से क्या बन रहा है, वाटर बन रहा है कि नहीं, तो ऑक्सीजन के एटम का एडिशन हुआ तो यहाँ पे क्या हो गया, ऑक्सीडेशन हो गया। इसी तरीके से हाइड्रोजन सल्फाइड जब ब्रोमीन के साथ रिएक्ट किया तो इसने बनाया आपका हाइड्रोजन ब्रोमाइड, ठीक है, प्लस सल्फर यहाँ पे हो गया। तो देखो हाइड्रोजन सल्फाइड से क्या बन रहा है, सल्फाइड बन रहा है कि नहीं बन रहा। तो देखो हाइड्रोजन के दो एटम्स रिमूव हुए, तो रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन भी क्या होता है आपका, ऑक्सीडेशन होता है। तो ऑक्सीडेशन समझ में आ गया। ऑक्सीडेशन एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें क्या होगा, या तो ऑक्सीजन के एटम्स का एडिशन होगा या फिर हाइड्रोजन के एटम्स का रिमूवल हो रहा होगा। अब हम लोग रिडक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। तो रिडक्शन क्या होगा, रिडक्शन जो है ऑक्सीडेशन का जस्ट अपोजिट होगा। रिडक्शन एक ऐसी प्रोसेस होगी जिसमें क्या हो रहा होगा, हाइड्रोजन्स के एटम क्या हो रहे होंगे किसी रिएक्शन में ऐड हो रहे होंगे, या फिर ऑक्सीजन के एटम्स क्या हो रहे होंगे, रिमूव हो रहे होंगे। फॉर एग्जाम्पल कॉपर ऑक्साइड को अगर हम हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट कराएं तो देखो कॉपर बन रहा है और वाटर बन रहा है, तो कॉपर ऑक्साइड से कॉपर बन गया तो ऑक्सीजन का एटम हट गया, तो यहाँ पे रिडक्शन हो गया। नेक्स्ट क्या है, देखो C H two double bond C H two में हाइड्रोजन को ऐड किया तो C H three single bond C H three बना। देखो एथीन को, एथीन का जब हम लोगों ने हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट कराया तो क्या बना, इथेन बना, ठीक है, ये आप लोग आगे पढ़ोगे अभी। तो यहाँ पर भी क्या हो रहा है, हाइड्रोजन के एटम का एडिशन हो रहा है, तो ये क्या हो गया आपका, रिडक्शन हो गया। क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया। नाउ ऐसे रिएक्शंस जिनमें क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन और रिडक्शन एक ही टाइम पर अकर होता है, उनको हम लोग क्या बोलते हैं, रेडॉक्स रिएक्शन बोलते हैं। तो रेडॉक्स का मतलब क्या होता है, री फॉर बेटा रिडक्शन एंड ऑक्स फॉर क्या होता है आपका, ऑक्सीडेशन। तो ये आपके क्या हो जाते हैं, रेडॉक्स रिएक्शन हो जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल कॉपर ऑक्साइड और हाइड्रोजन, अगेन वही एग्जाम्पल ले लिया है। तो कॉपर ऑक्साइड से कॉपर बना तो क्या हुआ, ऑक्सीजन का removal that is reduction, and hydrogen से वाटर बना तो हाइड्रोजन में ऑक्सीजन का एटम अगर ऐड हो रहा है तो क्या हुआ आपका, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, तो ये क्या हो गया, ऑक्सीडेशन। तो यहाँ पे रेडॉक्स रिएक्शन हो रहा है कि नहीं हो रहा, क्लियर हो गया। नाउ अब अपने लोग जो है बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को समझते हैं, that is the modern concept. अगर किसी भी रिएक्शन में इलेक्ट्रॉन्स का लॉस हो रहा है तो हम लोग क्या कहेंगे कि ऑक्सीडेशन है। फॉर एग्जाम्पल सोडियम से Na पॉजिटिव बना तो देखो एक इलेक्ट्रॉन रिमूव हुआ कि नहीं हुआ, तो यहाँ पर ऑक्सीडेशन हो रहा है।
ठीक इसी तरीके से अगर किसी रिएक्शन में इलेक्ट्रॉन्स कोई सब्सटेंस क्या कर रहा है, गेन कर रहा है, तो वहां पर रिडक्शन होगा। ये मॉडर्न कॉन्सेप्ट है बेटा। तो देखिए क्लोरीन ने एक इलेक्ट्रॉन को गेन किया तो Cl नेगेटिव हुआ, तो यहाँ पर रिडक्शन हो रहा है। क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? अब हम लोग जो है नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करते हैं, जहां से हर साल सवाल पूछा जाता है, that is oxidising agent and reducing agent. तो देखो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बेटा क्या होता है? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट एक ऐसा सब्सटेंस होता है, एक ऐसा एजेंट होता है जो खुद को रिड्यूस करता है दूसरे सब्सटेंस को ऑक्सीडाइज होने के लिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपके पास पाँच सौ रुपये हैं और आपके फ्रेंड के पास पाँच रुपये हैं, तो अगर आप उसको सौ रुपये दे दोगे तो आपका फ्रेंड के पास कुछ पैसे आ जाएंगे कि नहीं आ जाएंगे? लेकिन आपकी पॉकेट से तो पैसे जा रहे हैं कि नहीं जा रहे हैं? तो ऐसे सब्सटेंस जो दूसरे सब्सटेंस को क्या करते हैं, ऑक्सीडाइज करते हैं, वो खुद क्या हो जाते हैं, रिड्यूस हो जाते हैं, वो रिड्यूसिंग नेचर को रखते हैं, वो क्या कहलाते हैं आपके, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहलाते हैं। अब रिड्यूसिंग एजेंट आपके क्या होंगे, जो खुद रिड्यूस होकर के दूसरे सब्सटेंस को क्या कर देंगे, ऑक्सीडाइज कर देंगे। फॉर एग्जाम्पल देखो आप यहाँ से इसको समझो, कॉपर ऑक्साइड से कॉपर बना, तो देखो कॉपर ऑक्साइड से कॉपर बना तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ऑक्सीजन एटम का रिमूवल हो रहा है, तो रिडक्शन हो रहा है। तो जिसका रिडक्शन हो रहा है वो क्या रहा होगा, जो खुद रिड्यूस हो रहा है वो खुद क्या होगा आपका, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा कि नहीं होगा? तो कॉपर ऑक्साइड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो जाएगा। नाउ हाइड्रोजन से अब वाटर बन रहा है कि नहीं बन रहा, तो देखो ऑक्सीजन एटम का एडिशन हो रहा है, तो यहाँ पे क्या हो गया, ऑक्सीडेशन हो गया। और जो सब्सटेंस का ऑक्सीडेशन हो रहा है वो खुद क्या रहा होगा, रिड्यूसिंग एजेंट रहा होगा कि नहीं रहा होगा? क्लियर हो गया। तो जिसका ऑक्सीडेशन होता है रिएक्शन में वो क्या होता है, रिड्यूसिंग एजेंट, और जिसका रिडक्शन होता है वो खुद क्या हो जाता है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरीके से बिहेव करता है। अब हम लोग जो है ऑक्सीडेशन और रिडक्शन रिएक्शन के इफेक्ट्स को देखते हैं। तो जनरली हम लोगों को दो इफेक्ट्स के बारे में बात करनी है। First one is corrosion and the second one is rancidity. तो देखिए अब हम लोग जो है नेक्स्ट टॉपिक को डिस्कस करते हैं, दैट इज कोरोजन। तो कोरोजन की अगर अपने लोग बात करें तो जब भी हमारा मेटल जो है, अगर हम लोग इसको एटमॉस्फेयर में फ्रीली एक्सपोज कर देते हैं तो ये हमारा एयर और मॉइस्चर के साथ क्या करता है, रिएक्ट करता है। और रिएक्ट करने के बाद क्या होता है, इसकी जो अपर लेयर होती है, इस मेटल की जो अपर लेयर होती है वो डिस्ट्रॉयड हो जाती है, कोरोडेड हो जाती है। तो एक ऐसा फिनोमेना जिसमें क्या हो रहा है, जिसमें अगर हम लोग मेटल को, एक हाईली रिएक्टिव मेटल को या रिएक्टिव एलिमेंट को एयर और मॉइस्चर के कांटेक्ट में लाते हैं तो उसकी अगर अपर लेयर डिस्ट्रॉय हो जाती है, कोरोडेड हो जाती है, तो इस फिनोमेना को अपने लोग क्या बोलते हैं, कोरोजन बोलते हैं। ठीक है, तो देखिए अगर अपने लोग आयरन को एयर और मॉइस्चर के कांटेक्ट में छोड़ दें तो यहाँ पर रस्ट बनती है, that is F E two O three dot X H two O, और ये आपकी ब्राउन कलर की होती है। तो आपने देखा होगा जितने भी आयरन के मेटल्स होते हैं वहाँ पे क्या होती है, रस्टिंग होती है, आयरन के जो भी सब्सटेंस होते हैं।
अब कॉपर को अगर हम लोग एयर और मॉइस्चर के कांटेक्ट में ला करके छोड़ दें तो यहाँ पे क्या बनता है, आपका C U C O three dot C U O H का होल ट्वाइस बनता है। ये भी आपका क्या होता है बेटा, ये भी आपका जो है कोरोडेड फॉर्म होती है आपके कॉपर मेटल की, जो कि ग्रीन कलर की होती है, and it is very very important. Clear हो गया कि नहीं? अब हम लोग जो है किस तरीके से कोरोजन को रोक सकते हैं, ठीक है, हम लोग किस तरीके से कोरोजन और रस्टिंग को रोक सकते हैं, जनरली रस्टिंग को किस तरीके से अपने लोग प्रिवेंट कर सकते हैं। तो देखिए बाय ऑयलिंग, पेंटिंग और ग्रीजिंग। हम लोग क्या करें, हम लोग ऑयलिंग, पेंटिंग और ग्रीजिंग की हेल्प से क्या कर सकते हैं, किसी भी सब्सटेंस को कोरोजन से बचा सकते हैं। या फिर हमारे पास एक प्रोसेस होती है that is called galvanization process. तो गैल्वेनाइजेशन प्रोसेस में क्या होता है बेटा, हम लोग जो है आयरन के ऊपर एक मोर रिएक्टिव एलिमेंट जो कि हमारा जिंक है उसके रिएक्शन करा देते हैं। उसके ऊपर क्या करते हैं, मान लीजिए आयरन मेटल है, इसके ऊपर हम लोगों ने क्या किया, जिंक की कोटिंग कर देते हैं। तो सबसे पहले क्या होता है, जिंक वाला मेटल हमारा क्या हो जाता है, कोरोड हो जाता है, जिसकी वजह से आयरन का मेटल क्या रहता है हमारा, प्रोटेक्ट रहता है। तो इन सभी मेथड्स की हेल्प से अपने लोग क्या कर सकते हैं, रस्टिंग को या कोरोजन को प्रिवेंट कर सकते हैं। क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? अब हम लोग जो है लास्ट टॉपिक को डिस्कस करते हैं, दैट इज रेंसिडिटी। तो बेटा देखो, रेंसिडिटी एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें हम लोग जो है जब अपने फूड को नेचर में फ्रीली एक्सपोज कर देते हैं तो इस फूड का क्या हो जाता है, ऑक्सीडेशन हो जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है बेटा, जो हमारा फूड होता है इट बिकम्स टेस्टलेस और इसकी स्मेल भी बदल जाती है। तो that process is known as rancidity. Now there are various ways, हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स होते हैं जिनसे हम लोग क्या कर सकते हैं, रेंसिडिटी को प्रिवेंट कर सकते हैं। तो सबसे पहले बाय एडिंग एंटीऑक्सीडेंट्स। तो देखो बेटा, एंटीऑक्सीडेंट्स हमारे ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो फूड को ऑक्सीडेशन से बचाते हैं, फूड जो भी हमारा फूड है उसको ऑक्सीडाइज होने से रोकने का काम करते हैं। For example nitrogen gas, helium and butylated hydroxytoluene. तो ये सारे आपके क्या हैं बेटा, एंटीऑक्सीडेंट सब्सटेंस हैं। आपने देखा होगा अंकल चिप्स के पैकेट के अंदर क्या होता है, नाइट्रोजन गैस की फिलिंग होती है, जिससे उसका क्या ना हो, ऑक्सीडेशन ना हो। क्लियर हो गया ना। हम लोग अपने फूड को क्या कर सकते हैं, रेफ्रिजरेटर में रख सकते हैं, जिससे टेम्परेचर मेंटेन रहे, लो टेम्परेचर रहे। साथ ही साथ हम लोग जो है अपने फूड को जो है वैक्यूम में रख सकते हैं, एयर टाइट कर सकते हैं, जिसकी वजह से क्या हो, हमारा फूड जो है डायरेक्ट एटमॉस्फेयर के कॉन्टेक्ट में ना आए। तो इन सभी मेथड्स की हेल्प से हम लोग क्या कर सकते हैं, रेंसिडिटी को प्रिवेंट कर सकते हैं। तो आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर आप लोगों को नोट्स की पीडीएफ चाहिए तो नोट्स की पीडीएफ के लिए आप लोग जो है मेरे टेलीग्राम से डायरेक्टली जुड़ सकते हो। टेलीग्राम की लिंक बेटा आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning and keep enjoying.